स्वागत है हमारे एक नए बुलोग में तो दोस्तों भी सुभा के दस बच चुके हैं और पिछला बुलोग में आप लोगों ने देखा था हम लोग गाड़ी खाली करके इंडिया में निकल चुके थे लेकिन कल हम लोग को प्रोगाम मिला नहीं था कहीं लोडिंग का तो दो सकते दोस्तों अभी रासन उसन ले आये हैं बाजार गिये तो नेपाल बोडर किये तो ही पर सब मार्केट लगते हैं न तो पुराना वाला बोडर गिये दा चपल भी लिए एदर रासन पानी भी ले लिए चलते हैं खिचडी बनाएंगा इस अनी बार है चलिए ठीक है दो सब्सक्राइब करने निकल जाएंगे क्योंकि यह गाड़े खड़ा करने कुछ फाइदा नहीं है और ट्रांस्पोर्टर जो हमारा पैसा बाकी था जो माल लेक्या थे हम लोग उसका भी पैसा डाला नहीं है भी तक अभी देखिए अभी फोन करेंगे उसको दसी का रहा सब्सक्राइबर भा आगे हैं मिलने के लिए तो वह गाल jaar देखते हैं कर दो दोस्तों हमरा बरतन मगरा सारा दोल चुका है और वीडियो भी एडिटिंग हो गया वीडियो को डॉलोड करना पड़ेगा लेकिन यहां पर नेट्रोक नहीं है तब चलते हैं उदर नेपाल गन जाने वला रास्ता में जो नेपाल भंसार नया बना है वहां पर नेट्रोक तो उदर जब खाना बना के खालेंगा और डिजल भराएंगे फिर अपना निकलते रहेंगे वैसे लोडिंग का तो भी बात नहीं हुआ है लेकिन उमीद है अज कहने कहीं हम लोगो जाना है क्योंकि यह रूपके कुछ फाइदा नहीं है बारिस हो रहा है अब जो भी मान म काम रहे यह ज्यादा रहे जैसा मान मिलेगा लोड करके हैं निकल जाना भाई तो चलिए पहले गाड़ी उदर लगाते हैं वहाँ दो काम हो जाएगा खाना भी बन जाएगा अपना और अपना वीडियो भी अप्रोडिंग हो जाएगा कि दोस्तों भी सुबा कि साड़ी गारा बच चुके हैं और अभी गाड़ी लेका आगे हैं नया भंसार पर यही रोड जो नेपाल तेला जाता था यहां पर नेट्रोक बहुत जादा है अच्छा रहता है और यहां से नेपाल जो लिए उस सहर है उसके तेए किलमेटर आजे इसलिए गाड़ी यहां पर लगाए और यहां साब सुत्रा जगह है खाना प्राना बनाने को दीकत नहीं है तो चलिए हरकल का बारिस भी और आप देख सकते हैं नजारे बहुत गर्मी हम लोग जेले लेकिन अभी बारिस आज आ कि आलो भी कटिंग कर लिया गया है इदर हरा मिर्च लासू इदर प्याज इदर सोया बीन और टाल के हम लोग खच्डी बनाने वाले हैं तो चलिए ठीक है दोस्तों पहले लसून नीजा प्याज को फराय करके लेते हैं तयल में देखिए दोस्तों इधर लसुन डाल दिया आप जारे पियाज और मिर्चा डालने के लिए लसुन डाल हो गया तो इधर आगे आम लेने के लिए तो देख सकते हैं पुरा ठेला में अच्छा चाहाम है अभी एक किलो आम ले रहे हैं रोहिद भाई को भी खिलाते हैं और हम भ देखिए दोस्तों अभी चाओ अलोग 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 तो डाल दिये हैं इसको बढ़ियां से खुड़ा चलाले जो इसके बाद पानी डालेंगे मसाला भर जब जब मसाला पानी शुख जाएगा तब पानी डालेंगे ज़ए इसे आज खिजिडी बनाते हम लोग अजिक से दोस्तों अजिए खाना तो बन रहा है इतर कि आम भी काट लिया है कि इतना सुंदर लग रहा है और आम इतना चप गया कि इसका सुंदरता देखने लाएक है तो दोस्तों आज यहां हम लोग बाहर में ट्राइक कर रहे हैं मलग यूपी में आये तो तो आम नहीं खाये थे तो इस फाश सेजन का और बारिस के बाद का पहला हम खा रहे हैं दोस्तों आम काफी जादे मिठा लग रहा है खाने बहुत मज़ा रहा है कि दोस्तों इदर खिचली एकदम रेटी हो चुका है अब इसको उतार देते हैं और उसके बाद जीरा को छोलेंगा इसके बाद इस देखे दोस्तों भी दुपार का एक बच चुका है और देखे खिचरी बना है आज इस भी बनाए है चलते हैं घ्चली खाने के लिए जोता बनाए स़नि को था थय है घ्चली कि ज़ानाल का theory सब गला आज है हम बना है चलते हैं खिचरी जोताल उसे की सब आवह घ्रम जाद कि यहां बहुत ज्यादा बारिस हो रहा है कादो कीचोड इदरे है इदर फारता में कुछ मेल नहीं रहा है कि यहां से खिच्डी खाकर डारे गुदा जाएंगे उदरे खाड़ा रहेंगे तो मिलेगा माल तठीक है न तो अपका करें कुई पाई नहीं है दोस्तों भी हमारे खाना पिना हो चुका ता अब आराम करना ही वाले थे देखिए दो सब्सक्राबर भाईया आगे हैं तो भाईया क्या नाम हुगा आपका आनद वर्मा जी आपका दुबश्वार का पासे दीजल लेने के लिए आए हुए है यहां से डीजल लेके नीकलना है यहां से माल मिला नहीं है यहां पर बहुत यादा बारिश हो रहा देख सकते हैं कितना बारिश हो रहा है बारिश यहां रूप नहीं रहा है पर थुए से बारिश लगा तो अभी तक छुटा नहीं है यहां से निकल जाएंगा आगे जाके कहीं खाडा रहेंगा अभी तक तक हम लोगो माल मिला नहीं है दोस्तों भी रूपे डिया बोडर से हम लोग डीजल लेके निकल चुके हैं तो देखिए आगे आए तो देखिए चारो तरफ खेती खेत देख सकते हैं और यह देखिए बारिस के पूरा पानी भर गया तो बहुत ही सुन्दर लग रहा है भाई क् देखिए चारो तरफ बारिस ही बारिस हो रहा है भाई तो चलते हैं यहां से और आगे देखते हैं लोडिंग वोडिंग मिल नहीं रहा है अब लगता खाना बनाना और इधर ही रहना पड़ेगा तो चार दिन देखे दोस्तों दुपार का भी थाड़े तीन बच शुके हैं अभी तक बारिस छुड़ा नहीं है यहां पे गाड़ी लगा दिये हैं देखिए यादो ढवा पे आये हुए चाई पीने के लिए पंकज भिया गाड़ी में है अभी चाई उपी के यहां से चलेंगे देखे दोस्तों अभी यादो ढवा पे आये हुए चाई पीने के लिए देखिए यहां पे चाई आगिया है और पंकज भिया गाड़ी वहां पे लगा हुआ है पलाई पत्ता भी लोड होता है तो सुखा माल है वही लोड होगा और बता रहा गेहूं मैदा यह सब लोड नहीं करे यहत चाई है बनाता है अब यही होटल है बहराई लेकर नान पड़ा तक जो इही होटल है छोटा मोटा होटल है वारो समस् undो समय खाने नहीं यहां से बहराज 20 किलमेटर पड़ता है तो आके यह पे रुग गया है और लोडिंग का बात किये तो कोई प्राइब बताया नहीं तो बारिस ही जादा हो रहा है तो पारसो रात से जो बारिस शुरू हुआ है तो रुखने का नाम नहीं ले रहा है अभी भी जख सकते हैं बा अब नहीं क्यों डाम नहीं निगल नहीं रहा है इसके वल जजे आम लोग आकन कर सकते हैं अप्स्टो यहीं जो को चया चुपना ब जोड़ानी है और माल कहीं मिला नहीं बाई थाओ चुछी यहां भाई जोट नहीं रहा है रे इतना परिशानी लगारा है नहीं दोस्तों दोस्तों देखें अभी में देखिये क्या बारीज काहानी है अज रात में बंद अच्छा रहेगा दोस्तों कि सुमा पर निकाल जाएं काई कि माल नहीं मिला इसलिए होटल पे लगा दिये गाड़ी होटल में खा रहे हैं गाड़ी का बचा वही खाना का रहे हैं होटल अला भी बोलेगा थे कोई गाड़ी लगा दिया खाना नहीं खा रहा है लेकिन दोस्तों खाना मरा बचिका देख भी नहीं सकते हैं इसलिए खा ले ने रोहित कल संडे है कल संडे वाल क्या प्रगाम होगा कल बनाया जागा मता चिकन बनाया जागा यह बारिस में तो ल का करें इतने कचाहिन हो गया कहना नहीं है चलिए ठीक है दोस्तों खाना खाते हैं गुड मोर्निंग दोस्तों आज हमारा दूसरा दिन है और दोस्तों अभी शुबा के आड़ बच चुके हैं और अभी भी हम लोग जाद़ जी होतल ही है बस अभी हम लोग सुबा सूच पर अभी भी रात से और सुबह से भी बारी जा रही है चलिए ठीक है दोस्तों आप लोग को नेक्ट वलोग में देखने की मिल जाएगा यहां से आगे का जर्नी उसको जहां का माल लोडिंग मिलेगा वहां को लोड करनेगा और इसी के साथ इस ब्लोग को यहें पेंट करते है मिलेगा नेक्ट वलोग में जाहिन जाह भारत रिस्ट ड्रेवर